असलाम अलेकूल वीवर्स कैसे हैं आप सब उमीद है आप खेरियस से होंगे आज मैं आपको साथे फैब्रिक से घर के फैब्रिक से मास्क बढाने का आसान तरीका बताऊंगी आप कोई भी फैब्रिक ले ले एक प्रिंटी ले ले एक प्लें ले ले या दोनों ही प्रिंटी या दोनों ही प्लेन ले लें छे इंच चुड़ाई लेनी है आपने और दस इंचिस की लंबाई लेनी है यह देखें आप इसे ऐसे फोल्ड कर लें डबल फैबरिक को उपर निचे रखकर ऐसे फोल्ड कर लें और इसे एक और फोल्ड कर लेंगे बारा फोल्ड हो गया है इसे दरम्यान से पिन अप कर लें ताकि अच्छे से कटिंग हो जाए अब दोनों साइड़ों से मैं एक एक इंच पर निशान लगाऊंगी और ऐसे और वाली साइड पर एक इंच से निशान लगा कर ऐसे सामने से थोड़ी सी गुलाई कर लें यह हमारा दरम्यान का हिस्सा है जो हम गुलाई कर रहे हैं और यह जो हमने कम कटिंग किया है यह साइडों का हिस्सा है साइडों के हिस्सों को कट कर ले अब ये हमारे दो पीस प्रिंटिड फैब्रिक के और दो पीस प्लें फैब्रिक के हो गया है जो हमारे प्रिंटिड फैब्रिक थे उन्हें उपर निचे रखे और गुलाई पर सिलाई लगा ले दूसरे पीस को भी ऐसे ही करें गुलाई पर सिलाई लगा ले दोनों हिस्टों पर मैंने सिलाई लगा ली है गुलाई पर अब इसे उपर से एक और सिलाई लगा लें ताकि ये अच्छे से पका भी हो जाए और फुल भी जाए दोनों फैब्रिक की उपर से एक और सिलाई लगा लें अब हम इसे उपर निचे रखकर जाने के दोनों जो हमारे सीधे हिस्से हैं वो दरम्यान में अंदर की तरफ हो और साइडों की सिलाई लगा लें दोनों साइड पर साइडों की सिलाई लगा लें और कोनों को अच्छे से पका कर लें यह देखे हमने सिलाई लगा ली है अब इसे पलट लें पलट कर इसे अच्छे से प्रेस कर लें यह देखे मैंने प्रेस कर लिया है आप लास्टिक लें आप दो पीस लास्टिक के लें तकरीबन साथ-साथ इंच की लैंट के दोनों पीस ले लें लास्टिक के और इन्हें साइडों की जो हमारे खुलाई थी इसे अंदर की तरफ फोल्ड करकर ये लास्टिक कोनों पर लगा दे और सिलाई से अच्छे से पका कर ले दोनों साइडों पर लास्टिक से सिलाई लगा कर अच्छे से पका कर ले विवर्ज अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शियर जरूर कीजिएगा और अपनी दुआओं में याद रखिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ ही लगी बैल को भी प्रेस कीजिएगा ताके मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके अल्ला हाफिज